एकता में बल है, यह बात हरेक कोई जानता है, लेकिन हजारीबाग के अति सुदूरवर्ती नक्सल प्रभावित क्षेत्र चुरचू प्रखंड की चरही की महिलाओं ने आत्मसार किया है। महिलाओं ने चुरचू नारी ऊर्जा फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी लिमिटेड बनाकर पूरे देश भर में पहचान बनाया है। यहाँ की 800 महिला किसान ने लगभग 200 एकड़ जमीन पर तरबूज की खेती की है। महिलाओं ने लगभग 25 से 30 लाख रुपया का तरबूज बेचने का लक्ष्य निर्धारित किया है। अब तक 17 लाख से अधिक का तरबूज बिक चुका है। इनके तरबूज इतने मीठे हैं कि दूर तलक से व्यापारी खेतों तक पहुंच रहे हैं। कंपनी की डायरेक्टर सुमित्रा देवी भी बताती है कि हम लोग उन महिलाओं को खेती के लिए प्रेरित किया जिनका जमीन परती पड़ा हुआ था। महिलाओं ने खूब मेहनत किया और आज यह परिणाम है कि हमारे तरबूज खूब बिक रहे हैं। महिलाएं भी आर्थिक रूप से संपन्न हो रही हैं।
अभी हम लोग गर्मा के समय दो दो सौ एकड़ में आठ सौ महिला किसान के साथ हम लोग अभी तरबूज का काम कर खेती करवाए हैं। और अभी इनाम के थ्रू से और बाहर के भी मार्केट से हम लोग अभी बेच रहे हैं चुरचू नारी ए पी सी के माध्यम से। मेहनत लगता है जैसे हम लोग को पहले बहुत मेहनत लगता था, जैसे बिना ड्रिप का था तो उसमें पानी ज़्यादा खपत हो जाता था। अभी हम लोग ड्रिप लगाएँ तो ड्रिप के माध्यम से मल्चिंग लगता है तो ज़्यादा उसमें खटाली नहीं है। पानी स्टार्ट कर देते हैं तो अपने पटवान हो जाता है। तो अभी सुविधा हम लोग के लिए और अभी हम लोग का साथ जोहार सपोर्ट, सीनी, टाटा ट्रस्ट मिल के हम लोग को व्यवस्था, पानी का व्यवस्था किए।
रीता देवी चुरचू नारी ऊर्जा फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी की बोर्ड डायरेक्टर भी आज इस बात को लेकर खुश हैं कि हम सभी महिलाएं जो एक वक्त घर के अंदर कैद थे, आज दहलीज लांगा तो इतिहास बना दिया। गीता देवी बताती हैं कि जिस जमीन पर हम लोग खड़े हैं वह एक समय बंजर था, यहाँ खेती करना असंभव था, लेकिन हम महिलाओं ने मिलकर इसे खेती लायक बनाया। फिर यहाँ तरबूज की खेती की। आज यहाँ के तरबूज दूसरे खेत के तरबूज से अधिक मीठे हैं, जो यह बताता है कि महिलाओं का परिश्रम कभी खाली नहीं जाता।
ये ज़मीन जो था वो बंजर ज़मीन था। यहाँ मतलब गाय बकरी बच्चा लोग क्रिकेट खेलते थे, पूरा बंजर ही ज़मीन था। तो पानी के सुविधा हुआ तो दीदी लोग सब मिल के यहाँ काम करने लगी। तो इस काम में दीदी लोग का भी मन लगने लगा, जैसे कि दीदी लोग घर में बैठी रहती थी तो उन लोग को नहीं ठीक लगता था। तो अब अपना काम अपने तरह से कर रही तो उन लोग का भी खुशी लग रहा है और इस खुशी के साथ में उसका इनकम भी घर में जा रहा है। जब खेती जब खेती होने लगा तो दीदी लोग को और उत्साह बढ़ रहा है कि हम लोग इतना काम कर रहे हैं कि इतना इनकम भी आ रहा है और खेत को देखते देखते अच्छा हरियाली और अच्छा लग रहा है दीदी लोग को।
तरबूज की खेती करने वाली महिलाएं अब सपना देखना शुरू कर दिया है। महिलाओं का कहना है कि इस बार हम लोगों ने वृहद पैमाने में खेती किया है। हम लोगों को अब पैसा भी आना शुरू हो गया। जो खेत बंजर पड़े थे उस खेत से आज सोना निकल रहा है। हम लोग जब खेती किए थे तो उस वक्त सोचे भी नहीं थे कि इतना अच्छा पैदावार होगा। अच्छा पैदावार होने के साथ साथ बिक्री भी अच्छी हो रही है। जो पैसा हम लोग कमाएंगे उससे अपना घर बनाएंगे, अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में भेजकर पढ़ाई करवाएंगे ताकि वो भी एक दिन किसान के लिए कुछ कर पाए।
जोताई किए थे, कोड़ाई किए, सल्फेट डाले, दवा डाले हैं, बीजा लगाए, एथी गाछी लगाए, तब जाके हम लोग को फल मिला है। खुशी तो कह नहीं सकें, इतना खुशी हो रहा है अपना।
कुछ कुछ सोचेंगे, बाल बच्चा पोसेंगे, पढ़ाएँगे लिखाएँगे, कुछ कुछ करेंगे, घर दुआर बनाएँगे। जर ज़मीन कमे था तो अब अब डबल तनी करे लगली अब।
कैसन लग रहा
अब ठीके लग रहा है।
क्या नाम? इन महिलाओं को जोहार J S L P S Cine Tata trust support जैसी संस्था मदद कर रही है। कंपनी के सीईओ बताते हैं कि हम लोग तरबूज बंगाल, उड़ीसा, बिहार तक भेज रहे हैं। उनका कहना है कि हम लोग विभिन्न क्लस्टर बनाकर महिलाओं को मदद करते हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि आज के समय में जितना महिलाएं मेहनती हैं उतना पुरुष नहीं। 800 महिलाएं सम्मिलित होकर 200 एकड़ में खेती कर रही हैं। यह खुद में बताता कि इन महिलाओं की सोच बढ़ी है। आने वाले दिनों में इन महिलाओं के द्वारा एक नया इतिहास लिखा जाएगा।
लोग प्रोडक्शन क्लस्टर्स डेवलप किए हैं पूरे चुरचू एवं दारी ब्लॉक में। कुल हमारे बयालीस प्रोडक्शन क्लस्टर्स है, सभी जगह हमने तरबूज लगवाए हैं और अलग अलग मार्केट में जैसे बिहार हो गया, उड़ीसा हो गया, बंगाल हो गया, झारखंड के अंदर भी जितने भी हमारे मार्केट्स हैं, बाजार समिति की हजारीबाग के साथ हम लोग जुड़े हुए हैं और उनके थ्रू तरबूज का मार्केटिंग करवा रहे हैं। इस साल हमारा नौ तारीख से तरबूज का मार्केटिंग शुरू हुआ है। फिलहाल हमने अभी तक अस्सी एम टी तरबूज बेच चुके हैं। अब तरबूज से हम लोग इस बार तीस लाख रुपया का मार्केटिंग का टारगेट रखे हैं, देखते हैं कितना हो पाता है। अभी तक लगभग साढ़े सत्रह लाख का मार्केटिंग हो चुका है।
हजारीबाग उपायुक्त नैंसी सहाय भी बताती हैं कि यह टीम वर्क का बेहतरीन उदाहरण है, जहां 700 से 800 महिलाएं मिलकर एक साथ खेती कर रही हैं। अब हम लोग इस मॉडल को दूसरे गांव में ले जाएंगे ताकि वहां की महिलाएं भी इस तरह से खुद को सशक्त कर पाएं। हजारीबाग उपायुक्त का यह भी कहना है कि हाई वैल्यू एग्रीकल्चर कैसे किया जाए और फिर कैसे अपना उत्पाद बेचा जाए, इन महिलाओं से सीखने की जरूरत है।
पहले ये जो बेसिक खेती करती थी, कुछ जो घर में उपजाती थी या फिर जो नॉर्मल धान की खेती या चावल की खेती करती थी, उससे अलग हटकर इन लोग साथ मिलकर आई और इन लोगों ने हाई वैल्यू एग्रीकल्चर के टेक्निक्स यूज़ करके तरबूज की खेती की है। इस बार बहुत ही बम्पर प्रोडक्शन हुआ है और काफ़ी इन्हें मुनाफा हो रहा है। तो यही देखने को मिला कि ये जब साथ मिलकर आई, एक दूसरे से सीखा, एक दूसरे का सहयोग किया, जो कुछ नई तकनीक है उनका प्रयोग किया और साथ मिलकर इन लोगों ने इसे एक टीम वर्क की तरह लिया, एक प्रोजेक्ट के रूप में लिया और जो प्रोडक्शन हुआ है, क्रॉप का जो प्रोडक्शन हुआ है बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही अच्छा उन्हें मुनाफा हो रहा है। तो हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि ऐसे मॉडल्स को हम लोग और जगह भी हम लोग इसको रेप्लिकेट करें, अन्य प्रखंडों में भी, अन्य गाँव में भी, जहाँ पर महिलाएं साथ मिलकर आएँ और आपसी सहयोग से अच्छा काम कर सकें।
इन महिलाओं ने यह बता दिया कि मेहनत लगन के साथ किया जाए तो कामयाबी भी कदम चूमती है, एकता में बल होता है। इस बात को यहाँ की महिलाओं ने चरितार्थ किया है। ऐसी महिलाओं के जज्बे को हम भी सलाम करते हैं। गौरव प्रकाश, ETV Bharat, हजारीबाग।